बेचार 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 अरुन जेटली नी हाझ्री मा आ संकल्पत्रा नू एलान थेव आवदतिकाले ज्यारे पहलो पडाव चुट्रीनू निभ्यासी बाट्रकोंब्राटे लोकुमत्दान करवाना शे त्यारे अरुन जेटली नी हाझ्री मा भाजपना मैनीफेस्टो जाहर थेव् जीतू वागानी तमनी साथे छे साथे भाजपना अनिकार्यकर्ताव पर छे अन्या मैनिफेस्टोर ने लेने अरुन जोटली निवित गुजरात विधान सभा चुनाब के लिए संकल पत्र हम लोग ने जारी किया है इससे पहरे की मैं आपको विश्टित जानकारी उसकी दूँ और बाद में जीतुबाई भुपेंद्र जी आपको अन्या जानकारी देंगे उसकी एक मैं विशेस पश्ट कर दूँ कि जो चुनाब आयोग का कोड अफ कॉंड़क होता है वोटिंग से पूरवार तालिस घंटे के लिए उसका एक काईदा होता है और उस काईदे में कुछ आवशक्ता हैं रिक्वार्मेंट्स होती हैं और यह कि यह होती है कि किसी उम्मीदवार की फोटोग्राइफ डिस्प्ले नहीं करेंगे तो इसलिए हमने हमारे जो स्थानिय नेता हैं प्रदेश अद्यक्ष मुख्यमंत्री उस काईदे का पालन करते हुए कि आज जो रिलीस किया है उसमें उनकी चित्र नहीं रखा क्योंकि हम कोड़ अब कॉंड़क के मुदाबिक चाहते हैं इसका जो रिवाइज्ड वर्डल उनके वर्जन होगा उनके चित्र के साथ का वो कल पांच बज़े के बाद हम उसको दुबारा नेट के उपर डाल देंगे ताकि आपके लिए उपलब्द होगा बाकी जो कंटेंट है वो सेम रहेगा मैंने इसलिए स्पष्ट किया कि इसका कोई अन्यकारण नहीं है लेकिन कोड अफ कॉंड़क की रिक्वायर्मेंट है कि 48 आर्स के लिए किसी कैंडिडेट की फोटोग्राफ हम डिस्प्ले नहीं कर सकते हैं हम फोटोग्राफ नहीं डिस्प्ले कर सकते और जो शेत्रों में कल पोलिंग है उनमें किसी का विशेश दिक्र नहीं कर सकते मैं आज यहां था मैं जो संकर्प पत्र है उसके पीछे गुजराद की विकास का एक द्रिष्ट कौन है और मुझे आज उस विकास के द्रिष्ट कौन पे बहुत ज़्यादा नहीं कहना क्योंकि कल ही क्राइसिल रेटिंग एजिंसी ने जो पूरा डेटा रिलीस किया हला कि वो सरकार में तो वो डेटा उतलब्द था कि जो देश में बड़े राज्य हैं लाज स्टेट सें पिशले पांच साल से लगातार केवल एक राज्य है जिसका एवरेज ग्रोफ रेट दस परसंट है there is only one state in India amongst the larger states which has a double-digit growth rate और ये double-digit growth rate उच पांच साल में था जबकी विश्व की और देश की अर्थवेवस्था का जो बूम पीरियड होता है वो नहीं था और वो गुजरात है पिशले पांच फिस्कल येर्स का गुजरात का एवरिज ग्रोथ रेट दस परसेंट है जी एस बीपी जिसको कहते हैं नेरेस्ट नंबर दो पे मद्द्परदेश है एट पॉइंट वन पे और केवल गुजरात दस परसेंट से ग्रो कर रहा है एक वक्त था बूम पिरियेट में जब चाइना ग्रो करता था इस रेट में वो भी अब उनका भी जो नॉर्मल रेट है वो सारे छे परसेंट के गरीब आ चुका है और इसलिए मैं यह कहूंगा कि जो हम लोगों की प्रफॉर्मेंस है वो अपनी आंकडों में अपनी कहानी स्वयम बतलाती है दे प्रफॉर्मेंस स्पीक्स पॉर इट साथ और इसलिए जो लोग गुजरात के उस डवलप्मेंट मॉडल को क्वेश्चन करते हैं इस दस परसेंट ग्रोथ रेट एवरिज पांच परसेंट लगातार पांच वर्ष तक लगातार चले इसकी गंबीरता को उनको समझना पड़ेगा और इसके पीछे उद्देशी यह है कि गुजरात में सबाजिक और आर्थिक द्रिष्टी से हर शेत्र के अंदर हम लोग विकास करें गुजरात का इंफ्रस्ट्रक्चर अच्छा बने गुजरात की पोर्ट एकॉनमी अच्छी बने गुजरात की क्रिशी शेत्र में प्रगति हो यहां स्वास्थ और शिक्षा के शेत्र में हम लोग इसको आगे बढ़ा पाएं यहां के जो कमजोर वर्ग हैं उनके लिए विशेश कारिक्रब हम लोग ला पाएं और इस संकल पत्र का द्रिश्टिकोन सबसे अधिक ये रहेगा और दूसरा प्रयास हमारा ये रहेगा कि समस्त गुजरात को एक रखना और गुजरात की जनता के हर वर्ग की चिंता करना कॉंग्रेस के सम्मंद में मैं सिरफ दो तीन विश्यों की टिपणी विशेश रूप से करना चाहूंगा कि गुजरात का मैं ये टिपणी में पहले भी कर चुका हूं उसको दो राना चाहूंगा कि गुजरात में समाजिक ध्रूविकरन करना सोशल पोलराइजेशन करना ये राज्य का नुकसान करने वाला राजनेतिक रास्ता है और इस रास्ते पर अगर कॉंग्रेस चलती है तो गुजरात का और नुकसान करेगी जिस प्रकार से असी के दशक में उन्होंने किया था दो वाइदे जो उन्होंने किये एक सम्विधानिक दृष्टी से असंभव है इस अ कॉंस्टिटूशनल इंपॉसिबलिटी यारी रेजर्वेशन बियॉंड फिफ्टी परसेंट और दूसरा अगर हम वास्तविट्ता देखें तो कुछ वाइदे ऐसे किये जो वित्य दृष्टी से फाइन्शल दृष्टी से असंभव है इंपॉसिबल है गुजरात का अपना टोटल रेवनियू राजस्व नब्बे हजार करोड का है और उस नब्बे हजार करोड में से कुछ सेंट्रल डेवलूशन आ जाता है इसके इलावा उसमें सैलरीज भी देनी पड़ती है पेंशन भी देनी पड़ती है जो राज्य में विकास कारे चल रहे हैं वो साय चलते हैं जितने उन्होंने वाइदे किये हैं क्योंकि इस विशे के साथ थोड़ा सा मेरा संबंध है तो जितना आज खर्चा होता है वो उसमें केवल एक लाख एक्कीस हजार करोड उन्होंने और जोड़ दिया है टोटल कोस्ट अफ अडिशनल कंसेशन्स इस वन लैक ट्वेंटी वन थाउजन क्रोड और कुल मिलाकर तोटल राजस्व तो नब्बे हजार है और उस नब्बे हजार में से भी उन्होंने का कि बीस हजार हम और माफ कर देंगे तो उस नब्बे को भी सप्तर पे ले आएंगे और उस सप्तर में से एक्जिस्टिंग खर्चे भी पूरे होंगे तंखाव, वेतन, पेंशन, डेवलप्मेंट्स, इक्जिस्टिंग स्कीम्स वो सारी मुष्किल से पूरी होंगी, उसमें एक लाख, इक्कीस हजार करोड और जोड देंगे इस तरह के वाइदे करना, इस तरह के वाइदे करना, जो कभी निब ना पाए, इसका मतलब दूर दूर से भी गवर्रेंस स्ट्रक्चर के साथ उनका कुछ संबन्ध नहीं है, मैं इसका केवल एक दो और उधारण दूँगा, 2008 में उन्होंने कहा था केंद्र में कि हम किसानों का रिणमाफ करेंगे, के इंद्र में सरकार थी, मैंने नाबाड से गुजरात समंधित काज़ लिये हैं हर जिले के, कुल मिलाकर वो रिणमाफी में केवल यारा सौ चपन करोड रुपया, 1156 करोड गुजरात को दिया दो, दूसरा, जिस वक्त साथ डॉलर से उपर गया तेल की कीमत, क्रूड ओल की कीमत, तो हमने केंद्र की भी डूटी कम की, बीजेपी राज्यों ने भी कईयों ने कम की, और राज्यों को भी हमने पत्र लिखा, मैंने स्वहम लिखा कि भई, थोड़ी डूटी स्कम कीजिये, हर कॉंगरेस प्रांत ने एक पैसा डूटी कम करने से इंकार कर दिया, करनाटक ने, पंजाब ने, शिमला ने, माचल ने, मैं पूर वुत्तर वालों की नहीं जिनता, As a rule, all Congress states refuse to reduce a single rupees duty, किंद्र ने कम किया, बीजेपी राज्यों ने अपनी कम की, तो आपके पास अवसर था, तब तो आपने कम नहीं किया, तोरुन चिटली प्लस कॉंफरेंस करी रहा चे भाज़ों पे पोता अनों मैनिफेस्टों बाहर पाड़ों चे तैमा केके बाबतों नूर लेक कराया उचे तैने ने निवात करता पहला, तैमने कॉंग्रेस पर प्रहार करया हा था, ब्रेक लेशु हाल रोगाशु ब्रेक करें,